है एक तरफ ये नौकरी और एक तरफ है घर, है एक तरफ ये नौकरी और एक तरफ है घर, उड़ता है पंछी पिंजरों को पैरों में बांधकर। आज हम सभी ने अपने आसपास जितनी भी महिलाएं होंगी उन सभी को महिला दिवस की बधाई तो दे दी होगी, उन्हें happy womens day भी कहा होगा। पर सोचिए, क्या सच में महिलाएं हैप्पी हैं? एक बड़ा सवाल ये भी है कि क्या सच में महिलाएं किसी दिन की मोहताज हैं? महिला दिवस मनाना तब तक पूरा नहीं है जब तक हमारे दिमाग में कुछ विचारों की जमी हुई काई को निकाल ना दिया जाए, जिस पर हमारे जुबान हर बार फिसल जाते हैं। इस पर ध्यान दें कि जब हमारे आसपास कोई महिला सफलता हासिल करती है तो हम बस यही बोल देते हैं कि महिला है इसीलिए उसे ये मिला। हमसे ऊपर किसी पद पर कोई महिला आ जाए तो उसे ऑर्डर लेने पर कितनी बार दिल पर पत्थर पड़ता है। नंबर अच्छे आ जाए तो वह लड़की है इसलिए नौकरी अच्छी मिली, वह लड़की है इसलिए तरक्की जल्दी मिल जाएगी, वह लड़की है इसलिए हम उसे नजरअंदाज नहीं कर सकते। ये सच है कि हर तरफ ये होता है। आप चाहे तो मान सकते हैं, चाहे तो आगे बढ़ सकते हैं। याद रखें, अगर आपके अंदर ऐसे विचार आते हैं तो शायद थोड़े कम इंसान रह गए आप। हम सब ये तो जानते हैं कि महिलाओं को उनके अधिकार के प्रति जागरूक करने के मकसद से महिला दिवस मनाया जाता है, जिसके लिए तरह-तरह के कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। लेकिन राजनीति से लेकर साइंस, कला, संस्कृति और भी कई दूसरे क्षेत्रों में अपना योगदान देने वाली महिलाओं को सम्मानित किया जाता है। 8 मार्च को क्यों मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस? क्या आप इस चीज से वाकिफ हैं? 8 मार्च को इस दिन को इसलिए चुना गया क्योंकि अमेरिका में काम करने वाली महिलाओं ने 8 मार्च को अपने अधिकार को लेकर आंदोलन छेड़ा था। सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने न्यूयॉर्क में 1908 में वर्कर्स को सम्मान देने के मकसद से ये दिन को चुना था। वहीं रूसी महिलाओं ने महिला दिवस मनाते हुए पहले विश्व युद्ध का विरोध भी इसी दिन किया था। रूस की महिलाओं ने ब्रेड एंड पीसेस को लेकर भी 1970 में हड़ताल भी इसी दिन की थी। यूरोप में महिलाओं ने 8 मार्च को ही पीस एक्टिविटीज को सपोर्ट करने के लिए रैलियां निकाली थी। इस वजह से 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी। इसके साथ ही हर साल इंटरनेशनल womens day का एक थीम रखा जाता है, जो कि 2024 में इस साल थीम इंस्पायर इंक्लूजन, एक ऐसी दुनिया जहां हर किसी को बराबर का हक और सम्मान मिले, थीम के साथ मनाया जाएगा इस साल का इंटरनेशनल womens day. महिलाओं को पुरुष के बराबर सम्मान देने और उन्हें अपने अधिकारों के प्रति जागरूक करना इस दिन को मनाने का मकसद है। इसलिए आज nagari परिवार की तरफ से सभी देश की महिलाओं को happy womens day. धन्यवाद।